नमस्कार मैं हरोहित कुमार आप News 4 Nation देख रहे हैं तो जिस्वी आदब ने बिहार के मुख्यमंत्रे नितिश कुमार के उपर एक बड़ा हमला बोला यह हमला है बीजेपी के एम एलसी के उस बयान के बाद जिसमें बीजेपी के एम एलसी संजेपासवान ने कहा है कि नितिश भाजपाईयों की बात खंडन करने का मादा रखते हैं क्या यह सच नहीं है कि आदर नी नितिश जी ने मोदी जी के नाम पर वोट मांगकर अपना घोशना पत्र जारी किये बिना ही बीजेपी के घोशना पत्र पर 16 MP बना लिए क्या यह यथार तो नहीं है कि हर एक बिल प भूशन की आफ तो नहीं है कि नितिश मौडल जैसा कुछ भी नहीं है बिहार की बात करें तो बिहार में यह हमेशा से नितिश कुमार के चेहरे पर वोट मांगता रहा है या फिस्जेएद लड़ती रही है अब इन तमाम चुनाओं में नतीजे जो है वो नितीश कुमार जिनके भी साथ रहे सरकार उसकी बनती रही है ऐसे में अब बीजेपी के संजे पासवान ने जब इस बात का का एलान किया कि नितीश कुमार जैसा का जो मॉडल है वसा कुछ भी नहीं है उनका चेहरा कुछ भी नहीं है प्रधान मंत्री मोदी जो है उनके चेहरे पर वोट मिलता है और समभ़ता जो उनका कहने का तातपर था जो हाल में लोकसभा के चुनाम संपन हुए है और बिहार की 40 में से 49 सीटे जिस तरीके से अंदी के खाते में आई है उसके पीछे में लगता है कि नरेंद्र मोदी का यह मैजिक था जिसके वज़े से जीत हुई है यह पूरा दिन भर यह जो खबर है लगतार सुर्ख्यों में है उसके बाद जेडियों ने अपने अपने तरफ तरह से बयान दिया है बीजेपी कह रहे कि वो बड़ी पार्टी है राष्ट में आ गए है तो जिस्वी यादब और उन्होंने ट्वीट किया है अपना ओफिशिल पेज से जिसमें लिखते हैं कि क्या सियम भाज पाई हो यानि कि जो भी बीजेपी के लोग कह रहे हैं उस बात अखर्णन करने का माददा रखते हैं यानि कि उनके अंदर हिम्मत है या नहीं क्या ये सच नहीं है कि नितिश कुमार ने मोदी जी के नाम पर वोट मांगकर अपना घोशना पत्र जारी किये अभिनाही बीजेपी के घोशना पत्र पर 16 MP मना लिए बिहार विदान सभा की बात करें तो 17 पर जेडियू, 17 पर बीजेपी और बाकी के बचस्तितों प अपने पेज पर इस बात को लिखा है कि नितिश कुमार में अगर हिमत है, अगर उके अंधर मादा है तो वह BJP के उस बात खंडन करें जिसमें BJP के मिलते हैं इस बात की मांग कर दी है कि नितिश कुमार को अब भिहार की सता BJP के हमाले करनी चाहिए, इस पर कुछ लाइक और रिट्वीट हैं, कुल अब तक कुछ मिन्तों में 662 से ज्यादा लाइक और 121 रिट्वीट हो चुके हैं, अलग अलग तरह है कि इसमें वीडियो लोग लगा रहे हैं, कोई तजस्वी आदब को ट्रोल कर रहा है, कोई BJP की समर्थन में लिख रहा है, कोई तजस्वी की सम नितिश कुमार पर जो हमला बोला है, उसका एक दुरगामी जो है, उसके बारे में आप उसका अनुमानिस बात से लगा सकते हैं, कि आज के ही दिन में कॉंगरेस के बिहार जो प्रभारी हैं, सक्टिसिंग गोहिल उन्होंने नितिश कुमार को उफर किया है, तजस्वी के आप बोला है उन्होंने कि एक व्यक्ति के अहंकार से गटबंधन नहीं चलता है, और अब जिस तरीके से बिज़ेपी के सहारे तेजस्वी अधर में नितिश कुमार के उपर हमला बोला है, तो कही ना कहीं बिहार के अंदर हर दल, चाहे वो महागटबंधन के अंदर शामि करन है, उसकी तरफ भी जो है, वो संकीत दे रहा है, क्योंकि बिहार में 2020 में लड़ाई होने वाली है, किसके तरफ कौन होगा, ये तो अभी लंबा वक्त है, इसमें तय होगा, लेकिन ये माना जा रहा है कि दो बड़े दल हैं, और जिसके साथ नितिश कुमार होंगे, या जादा हो सकता है, अधिक अब लेट्स के लिए देखते हैं, नमस्कार,